दोस्तो आज के इस वेडियो में मैं आपको बताऊंगा नाबी में नारियल का तेल लगाने के फाइदों के बारे में जदतर लोगों को इसके बारे में पता नहीं होता है कि हम नाबी में अगर नारियल का तेल लगाते हैं तो स्वास्ते को कितने फाइदे मिलते हैं आप भी जानिये इसके बारे में नाबी में तेल लगाना स्वास्ते के लिए बहुत फाइदे मन्द होता है ताउच्छा के लिए बहुत फाइदे मन्द होता है बालों में तो नारियल का तेल लगाने से बाल काले और लंबे बनते ही है शाथ ही अगर आप इसको नबी में लगा लेते हैं तो सरीर को बहुत सारे फायदे मिलते हैं क्यों मिलते हैं क्योंकि नारियल का जो तेल है उसमें एंटी उक्षिडेंट, एंटी इंफलेमेंटरी, एंटरी, माइक्रोबियल और विटामिन E और फैटी एशिड होते हैं जो आपके स्वास्ते को कई सारी बिमारियों से दूर रखते हैं अगर आप रात को शोने से पहले नाबी में दो तीन बुंद नारियल के तेल के डाल कर अच्छे से उंगलियों की शायता से मसाज करेंगें तो आपके स्वास्ते को बहुत सारे फाइदे मिलेंगे जो इस परकार से है शबसे पहला और सबसे बड़ा फाइदा है आपकी आंखों के लिए आजकल आंखें कमजोर होती जा रही है जिसको देखो चस्मा लगाए रखता है लेकिन अगर आप रात को सोने से पहले नाभी में नारियल का तिल लगाते हैं तो इस से आपके आंखों की रोसनी बढ़ने में यह मददगार साबित होगा शाथ यांखों से जुड़ी होई कई परकार की प्रेसानियां दूर करेगा नमबर दो है महिलाओं के लिए यह क्यों फाइदे मंद है जो पिरियेड्स का दर्द होता है उसमें महिलाओं को काफी फाइदा मिलता है दर्द से चुटकारा मिलता है और जो एंठन हो जाती है उस से रहत मिलती है अगर महिलाएं रात को शोने से पहले नाबी में नारियल का तेल लगा लेती है इसके अलावा जिन लोगों को पेट में गेंस की समस्या रहती है तो वो भी रात को शोने से पहले नाबी में नारियल का तेल लगाएं ऐसे में उनको काफ़ी फाइदा मिलेगा यह है टोट का बहुत कामका है नाबी में नारियल का तेल लगाने से आपकी जो ताउचा है वो शवुस्त रहती है केल मुआशे नहीं होते हैं ताउचा पर और जो होट फटने की समस्या है और एडियाँ फटने की समस्या है ताउचा अगर किसी की फटती रहती है तो वो भी दूर हो जाती है अगर आप रात को सोने से पहले नाबी मेनारियल का तेल लगाते है क्योंकि इसमें विटामिन E मुझूद होता है जो तौचा में नमी बनाए रखने का काम करता है आप क्या काम करें आप करें कि रात को सोने से पहले नाबी को गिले सुते कपड़े से साफ कर ले इसके बाद में 2-3 बूंद नारियल तेल की अपनी नाबी में डालें अगर आप सर्दियों के समय ये इस्तमाल कर रहे हैं तो आप ध्यान रखें कि आप इसको थोड़ा हलका गुनगुना गरम कर सकते हैं नारियल के तेल की ताशीर है वो ठंडी होती है तो शर्दी के मुश्रम में इसे नॉर्मल करना ज़रूर ही होता है बाकि अगर आप गरमियों में इसका इस्तमाल कर रहे हैं तो आपको इसको गरम करने की कोई आवशकता नहीं है दो तिन भूंद नाबी में डालें अच्छी तरह से उंगलियों को गुमाएं पंद्रा से दस मिनट तक गुमाते रहें और इस परकार से लगाएं इस परकार से लगाने से आपको जो फाइदे मैंने आपको बताए वो शारे के शारे फाइदे मिलेंगे अगर आपको ये जनकारी काम के लगी है तो वीडियो को छोटा सा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद